Hello students, JEE mains जनवरी अटेम्प्ट जैसा कि आप जानते हैं पेपर हो चुके हैं और अब आप लोग JEE april attempt के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो इसमें आप लोग CHEMISTRY की तैयारी किस तरीके से करें उसके लिए आज हम एक सेशन लेके आए हैं। तो उसके अंदर हम लोग आज चर्चा करेंगे कि आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए CHEMISTRY को रिवाइज करने की और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की। तो ऐसा देखा गया है कि CHEMISTRY के जो क्वेश्चंस होते हैं वो मेनली एनसीईआरटी बेस होते हैं JEE मेंस के अंदर। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि एनसीईआरटी बेस होते हैं, ये तो हमें पता है। तो एनसीईआरटी में पढ़ना क्या होता है, रिवाइज क्या करना होता है, आज हम इसके बारे में क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एनसीईआरटी में जितने भी जो टेबल्स होते हैं उन टेबल में जो इंफॉर्मेशंस होती है उन इंफॉर्मेशन को हमें सबसे पहले देख लेना चाहिए। जैसे कि अगर हम बात करें डिफरेंट डिफरेंट आपके इसमें CHEMISTRY को अगर हम तीन पार्ट में डिवाइड करें तो हमारे पास में सबसे पहले ऑर्गेनिक CHEMISTRY के बारे में बात करें तो ऑर्गेनिक CHEMISTRY में सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमारे पास में कौन कौन से टॉपिक से जो जनवरी अटेम्प्ट हुआ है वहां क्वेश्चन पूछे गए। तो जैसा कि आप जानते हैं कि CHEMISTRY के अंदर जो टॉपिक्स होते हैं उनके अंदर नोमेनक्लेचर, इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट, आइसोमेरिज्म, ये सारे टॉपिक्स आप आपको दिखाई दे रहे हैं। इनमें जो मेनली जो क्वेश्चंस पूछे गए, अगर हम बात करें जनवरी अटेम्प्ट की, तो वहां पर जो हमारे पास में CHEMISTRY इन एवरीडे लाइफ, जो कि हमारे पास में मेंस का फेवरेट पार्ट होता है, उसके अंदर 11 क्वेश्चंस जो है वो आपके पास में जनवरी अटेम्प्ट के अंदर पूछे गए। उसके बाद में अगर हम बात करें सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो 14 क्वेश्चंस हैं वो हमारे पास में कार्बोक्सिलिक एसिड और अमाइन वाले पार्ट से क्या किए गए आपके पास में पूछे गए, 14 क्वेश्चंस टोटल, ठीक है। उसके बाद में अगर हम लोग और बात करें तो हमारे पास में हैलोजन डेरिवेटिव्स जो हैं उसके अंदर 11 क्वेश्चन पूछे गए। यानी अगर देखा जाए तो हमारे पास में जो मेन मेन टॉपिक्स होते हैं biomolecule, chemistry in everyday life और आपके पास में पॉलीमर्स, उन सबसे भी हमारे पास में कुछ कुछ क्वेश्चन पूछे गए। अब ये तो वो क्वेश्चन है जो हमारे पास में पूछे जा चुके हैं, ठीक है। अब उनमें अगर हम बात करें तो हमारे पास में उसमें इलेवंथ का क्या वेटेज था और ट्वेल्थ का क्या वेटेज था। तो उनमें अगर हम इलेवंथ की बात करें तो इलेवंथ क्लास के 29 टोटल क्वेश्चन पूछे गए और ट्वेल्थ क्लास के 78 क्वेश्चन जो है वो हमारे पास में पूछे गए, जैसा कि आप स्लाइड के अंदर क्या कर पा रहे हैं, देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हुई हमारे प्रीवियस एग्जाम की बात, जिसके अंदर हमारे पास में इजी क्वेश्चन 47 थे और जो मीडियम क्वेश्चन थे वो 55 थे, और अगर हम बात करें टफ क्वेश्चन वो केवल कितने थे, 7 क्वेश्चंस थे, ठीक है। अब अगर हम बात करें, ये तो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, जो आने वाला एग्जाम है अप्रैल अटेम्प्ट, उसमें हम ऑर्गेनिक CHEMISTRY को किस तरीके से रिवाइज करें। तो मैं ये कहना पसंद करूंगा कि सबसे पहला काम आपके जो नोट्स हैं उनको आप अच्छे से क्या कर लें, अच्छे से रिवाइज कर लें। उसके बाद में जो एनसीईआरटी है, उस एनसीईआरटी में जो लास्ट चैप्टर है ऑर्गेनिक CHEMISTRY का, CHEMISTRY इन एवरीडे लाइफ, उसमें जितने भी जो स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं उन स्ट्रक्चर को आप दो तीन बार क्या करें, हाथ से बना लें, क्योंकि हाथ से बनाने से हमारे पास में कॉन्फिडेंस क्या हो जाता है, उसमें बढ़ जाता है। और उन सारी स्ट्रक्चर को क्या करें, अच्छे से क्या कर लें, रिवाइज कर लें, क्योंकि इन पर अगर कोई क्वेश्चन आता है और अगर आपको स्ट्रक्चर याद होता है तो आप इमीडिएट क्या कर सकते हैं, उसका आंसर क्या कर सकते हैं आपके इसमें दे सकते हैं, उसमें समय नहीं लगता है। बिल्कुल ऐसा ही एक चैप्टर है पॉलीमर। पॉलीमर CHEMISTRY में भी आपको क्या करना होता है, सारी की सारी जो पॉलीमर की जो टेबल दे रखी है उसमें कौन सा मोनोमर है, कौन सा पॉलीमर है और उसका यूज क्या है, उसको एक बार आपको अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए। उसके बाद में अगर हम बात करें तो बायोमोलिक्यूल वाला जो टॉपिक है उसके अंदर डीएनए आरएनए जो है, उस डीएनए आरएनए के अंदर हमारे पास में राइबोस, डीऑक्सीराइबोस, इनकी जो स्ट्रक्चर्स होती है वो देख लेनी चाहिए। एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन, यूरेसिल, इनकी स्ट्रक्चर देख लेनी चाहिए। अभी अगर हम बात करें जो हमारे पास में जनवरी अटेम्प्ट हुआ, हालांकि उन्होंने स्ट्रक्चर दे दी थी, यूरेसिल का स्ट्रक्चर दिया और उस यूरेसिल का स्ट्रक्चर देख करके थोड़ा फिजिकल CHEMISTRY का उसमें एंगल दे दिया। यूरेसिल का स्ट्रक्चर देख करके उसमें नाइट्रोजन का उन्होंने क्या पूछ लिया था, मास परसेंटेज क्या कर लिया था, पूछ लिया था। यानी कि आजकल आईआईटी क्या कर रहा है, नए नए एक्सपेरिमेंट कर रहा है, एक ऑर्गेनिक का कंपाउंड उठाता है और उसमें थोड़ा सा मोल कंसेप्ट, मास परसेंटेज, थोड़ी सी फिजिकल CHEMISTRY लगा करके और क्या कर लेता है, क्वेश्चन आपसे क्या कर लेता है, पूछ लेता है। तो इस तरह के क्वेश्चन की भी हमारी क्या होनी चाहिए, प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब अगर हम बात करें हमारे पास में ऑर्गेनिक CHEMISTRY में और कौन सा जो टॉपिक है जो एनसीईआरटी से हमें अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए, तो मैं कहूंगा इलेवेंथ क्लास की जो एनसीईआरटी है उसके अंदर हमारे पास में प्योरिफिकेशन वाला जो टॉपिक है उसके अंदर जेल्डाल, ड्यूमा, कैरियस, ये जो मेथड है इनको भी हमें क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से देख लेना चाहिए। और क्रोमेटोग्राफी जो है उस क्रोमेटोग्राफी वाले पार्ट को भी हमें अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए, क्योंकि ये ऐसे टॉपिक है कि हम इनको बस एक बार अच्छे से क्या कर लें, आपके उसमें देख लें, और अगर हमारे पास में कोई क्वेश्चन आता है तो हम इजीली उसको क्या कर सकते हैं, टिक लगा के और पूरे में से पूरे नंबर ले सकते हैं। ये तो वो पार्ट हुआ जो कि हमारे पास में इंफॉर्मेटिव पार्ट था। अब अगर हम बात करें ऑर्गेनिक CHEMISTRY के अंदर जो पिछले पेपर हुए हैं उनको देखते हुए जो हमारे पास में क्वेश्चन जो थे वो रिएक्शन मैकेनिज्म बेस भी इस बार अच्छे क्वेश्चन पूछे गए, जिसके अंदर aldol reaction followed by cyanohydrin formation followed by hydrolysis and heating effect का एक क्वेश्चन पूछा गया जो JEE Adv 2008 के अंदर पहले पूछा जा चुका है। यानी कि हमारे पास में जो पुराने क्वेश्चंस होते हैं JEE Adv के, उनको भी हमें अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, एक बार कंप्लीट कर लेना चाहिए। JEE Mains के पुराने क्वेश्चन है उनको भी हमें क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से एक बार कर लेना चाहिए, क्योंकि कई बार पुराने क्वेश्चन एज इट इज हमारे पास में एग्जाम में हमें देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो अब अगर हम बात करें और क्या-क्या चीजों पे ध्यान देना चाहिए, तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो होती है उसके ऊपर भी ऑर्गेनिक CHEMISTRY में ऑलमोस्ट हर पेपर के अंदर एक क्वेश्चन आपके पास में पूछा गया। तो इस बार का जो पेपर था जो हमारे पास में जनवरी अटेम्प्ट में हुआ, उसमें मैकेनिस्टिक अप्रोच पे भी क्या किया गया, आपके पास में अच्छे से ध्यान दिया गया, फोकस किया गया।
और अगर हम बात करें तो जीओसी, जीओसी के अंदर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बना दी, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर की क्या पूछी गई आपके इसमें, स्टेबिलिटी वो पूछी गई। आइसोमेरिज्म के कुछ अच्छे क्वेश्चन जो है वो भी आपके इसमें पूछे गए। तो कुल मिला के अगर मैं बात करूं, अगर आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का अच्छे से अगर आपको रिवीजन करना है तो अपनी एनसीईआरटी को लाइन टू लाइन अच्छे से क्या करें, रिवाइज करें। और उसके बाद में आप क्या करें, अपने नोट्स जो हैं उनको अच्छे से क्या करें, रिवाइज करें। और जितने भी जो रिएजेंट्स होते हैं ऑक्सीडेशन के और रिडक्शन के, वो सारे रिएजेंट, के एम एन ओ फोर क्या करता है, के टू सी आर टू सेवन क्या करता है, पीसीसी क्या करता है, कॉलिंस रिएजेंट क्या करता है, जॉन्स रिएजेंट क्या करता है, ये सारी चीजें भी एक बार अच्छे से क्या करें, देख लें। Lithium aluminium hydride, sodium borohydride, DIBAL H, nickel platinum palladium S two, Clemmensen, Wolff Kishner, इन रिएजेंट को भी अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए, ठीक है। अगर हम बात करें एरोमेटिक केमिस्ट्री की, तो एरोमेटिक केमिस्ट्री के थोड़े क्वेश्चन जो हमारे पास में जनवरी अटेम्प्ट था उसमें कम थे, लेकिन प्रीवियस ईयर्स की अगर हम बात करें उनमें एरोमेटिक केमिस्ट्री से भी अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं। तो हमें एरोमेटिक वाला चैप्टर है उससे भी क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, रिवाइज कर लेना चाहिए। तीन टॉपिक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, एक एरोमेटिक केमिस्ट्री, एक बायोमोलिक्यूल और एक कार्बोनाइल कंपाउंड्स। कार्बोनाइल कंपाउंड में एल्डोल, कैनिजारो, पर्किन, ये जो तीन इंपॉर्टेंट रिएक्शंस होती है इनको अच्छे से देखना होता है। और हेलोफॉर्म रिएक्शन, इस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। अगर मैं रेम रिएक्शन की बात करूं तो एरोमेटिक केमिस्ट्री में भी अगर हम बात करें राइमर टीमैन जो रिएक्शन है उस पर भी कई बार क्या पूछ लिया जाता है, क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इस तरह से अगर हम लोग क्या करेंगे, अच्छे से हमारा क्या करेंगे, आपके इसमें नोट्स रिवाइज करेंगे। उसके बाद में एनसीईआरटी को अगर हम क्या करेंगे, लाइन टू लाइन अच्छे से क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। और हम क्या कर लेंगे, प्रीवियस ईयर के अगर हम लोग क्वेश्चन कर लेंगे तो हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आने वाला जो जन, अ, april attempt है उसको भी हम क्या कर पाएंगे, अच्छे से फोड़ पाएंगे। तो मेरी तरफ से आपके इसमें best of luck for organic chemistry. अब बात करते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री जो होता है वो भी एक आसान सब्जेक्ट होता है जिसमें पूरे में से पूरे मार्क्स लाए जा सकते हैं। और अगर आप अपनी एनसीईआरटी को अच्छे से क्या कर लें, आपके इसमें रिवाइज कर लें, तो उसमें हमारे पास में मार्क्स क्या हो जाएंगे, अच्छे से आपके इसमें ऑब्टेन हो जाएंगे। फिर उसके बाद में अगर हम बात करें तो यहां भी अगर आप बात करें तो पुराने जो JEE मेंस के जो क्वेश्चंस हैं उनको आपको क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से रिवाइज कर लेना चाहिए। जैसा कि हम बात करें जनवरी अटेम्प्ट, जनवरी अटेम्प्ट के अंदर अगर हम बात करें तो इन इन टॉपिक से हमारे पास में सवाल पूछे गए। उसमें ब्लॉक केमिस्ट्री जो है उस ब्लॉक केमिस्ट्री के ऊपर आपके इसमें अच्छे क्वेश्चन पूछे गए। अगर हम बात करें एस ब्लॉक की, तो एस ब्लॉक के अंदर अगर हम बात करें, एक मिनट, अगर हम बात करें तो एस ब्लॉक के अंदर अगर हम बात करें तो हमारे पास में कितने क्वेश्चन पूछे गए, 18 क्वेश्चन जो है वो एस ब्लॉक की केमिस्ट्री से क्या आपके इसमें पूछे गए। पी ब्लॉक से भी हमारे पास में अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए।
और हमारे पास में जो कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY जो होती है, जो कि JEE Mains as well as JEE Advance का फेवरेट पार्ट होता है, उससे भी अच्छे क्वेश्चन जो है वो आपके साथ पूछे गए। ठीक है, अब अगर हम बात करें सॉल्ट एनालिसिस में जनरली JEE Mains में क्वेश्चन कम पूछे जाते हैं, लेकिन जनवरी अटेम्प्ट में अगर हम बात करें तो यहां भी हमारे पास में अच्छे खासे क्वेश्चन जो है वो किसके अंदर पूछे गए आपके इसमें सॉल्ट एनालिसिस में पूछे गए। एनवायरमेंटल CHEMISTRY बिल्कुल CHEMISTRY इन एवरीडे लाइफ की तरह हमारे पास में टॉपिक है, जिसे हमें क्या कर लेना चाहिए, एक बार अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए। और यहां पर अगर हम बात करें तो वेरियस जो पॉल्यूशन होते हैं, सॉइल पॉल्यूशन हो गया आपके पास में, एयर पॉल्यूशन हो गया, कौन कौन से मेटल की क्या पीपीएम के अंदर कंसंट्रेशन होगी जिससे हमारे पास में पॉल्यूशन होगा, और इसमें क्या कहते हैं वाटर में जो पॉल्यूशन होगा वो चीज़ देख लेनी चाहिए। ओजोन की CHEMISTRY जो है, ओजोन की स्प्लिटिंग है, उसे हमें क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए। तो वहाँ एनवायरमेंटल CHEMISTRY भी एक ऐसा टॉपिक, इसकी आप एक रीडिंग लगा लें और उसमें जो क्वेश्चन आएगा उसको आप इमीडिएट क्या कर सकते हैं, टिक लगा के पूरे में से पूरे मार्क्स क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। अब अगर हम बात करें तो हमारे पास में जो कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY है, उस कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY के अंदर अगर हम बात करें तो प्राइमरी वैलेंसी, सेकेंडरी वैलेंसी और हमारे पास में आइसोमेरिज्म और इस तरह के जो क्वेश्चन है वो आपके साथ पूछे गए, जो कि बहुत ही आसान क्वेश्चन होते हैं, उनमें आप पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हैं। अपने नोट्स अच्छे से रिवाइज कर लें और एनसीईआरटी में क्या करें आपके इसमें एक बार गो थ्रू हो जाए। और अगर हम बात करें यहां पर तो इसके अंदर इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के अंदर जो रिएजेंट्स की जो CHEMISTRY होती है, जो कि हम सॉल्ट एनालिसिस के अंदर यूज में लेते हैं, जैसे H2SO4 हो गया, HNO3 हो गया, हमारे पास में H2O2 हो गया, इन रिएजेंट्स की जो CHEMISTRY होती है इनको भी आपको क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से एक बार क्या कर लेना चाहिए, देख लेना चाहिए। मेटलर्जी की अगर मैं बात करूं तो मेटलर्जी के अंदर हमारे पास में जो जितने भी जो ओर्स होते हैं उनका आपने क्या कर लिया, अच्छे से क्या कर लिया, आपका इसमें नाम देख लिया। उसके बाद में एलिंगम डायग्राम जो होता है, उस एलिंगम डायग्राम से रिलेटेड जितनी बातें होती है उनको एक बार आपको अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, रिवाइज कर लेना चाहिए। और जो पांच मेटल जो एनसीईआरटी के सिलेबस में मेंशन है, केवल उन्हीं मेटल को अच्छे से क्या करना चाहिए, हमें रिवाइज कर लेना चाहिए। और अगर मैं बात करूं यहां पर तो हमारे पास में जो केमिकल बॉन्डिंग और जो पीरियोडिक टेबल है उसके अंदर जो पीरियोडिक टेबल है उसमें इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी जो होता है उसके ऊपर जो साइन के साथ में जो हमारे पास में वैल्यूज होती है वो पूछी गई। जैसे कि minus two hundred and minus three hundred के अंदर बड़ी वैल्यू कौन सी हो गई कि माइनस टू हंड्रेड क्या हो गया, इसमें बड़ी वैल्यू हो गई। तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पे भी हमारे पास में साइन के साथ में क्या पूछा गया, क्वेश्चन पूछा गया। डायपोल मोमेंट की अगर हम लोग बात करें तो डायपोल मोमेंट का जो जनरल कन्वेंशन होता है फिजिक्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो पॉजिटिव पोल की तरफ हमें क्या किया जाता है, इसमें डायपोल की डायरेक्शन को क्या किया जाता है, इसमें दिखाया जाता है। तो जो एनसीईआरटी में लिखी हुई बात है उसी पर हमारे पास में असर्जन रीजन बना के क्या पूछा गया, क्वेश्चन पूछा गया। यानी अगर हम बात करें इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में भी अगर आप देखें तो एनसीईआरटी को लाइन टू लाइन अगर हम अच्छे से क्या कर ले आपके इसमें रिवाइज कर ले और हमारे जो नोट्स हैं उनको अगर हम अच्छे से देख ले और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है JEE Mains के और JEE Advance के, अगर हम उनकी अच्छी क्या करें प्रैक्टिस करें तो इस सब्जेक्ट में भी हम क्या कर सकते हैं, इनऑर्गेनिक में भी हम क्या कर सकते हैं, पूरे में से पूरे मार्क्स क्या कर सकते हैं, ला सकते हैं। और समय यहां पर क्या लगता है, कम लगता है, क्योंकि ये इंफॉर्मेटिव है। तो अगर हमें इंफॉर्मेशन याद होगी तो हम इमीडिएट क्या करेंगे, आपके इसमें क्वेश्चन को क्या करेंगे, टिक करेंगे और पूरे में से पूरे क्या कर लेंगे, मार्क्स ले आएंगे। अब अगर हम और बात करें तो हमारे पास में यहां पर इलेवेंथ का क्या वेटेज रहा और ट्वेल्थ का क्या वेटेज रहा, तो इलेवेंथ क्लास से यहां पर 67 क्वेश्चन पूछे गए और ट्वेल्थ क्लास की अगर बात की जाए तो 64 क्वेश्चन पूछे गए। अगर यहां पर यह देखा जाए कि हमारे पास में इजी, मीडियम और टफ की अगर बात की जाए तो हमारे पास में हर टॉपिक से जो है ऑलमोस्ट क्वेश्चन पूछे गए। उनमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस ये दे रखे हैं, उनमें इजी, मीडियम और क्या पूछे गए, टफ क्वेश्चन जो है वो पूछे गए। केमिकल बॉन्डिंग जो होता है वो एक आसान टॉपिक होता है, उसमें स्ट्रक्चर्स हो गई, हमारे पास में हाइब्रिडेशन हो गया और आपके पास में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी जो हो गई, उसमें बॉन्ड ऑर्डर वगैरह उस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमारे पास में पूछे गए। तो उनको आप एक बार क्या कर ले, अच्छे से क्या कर ले आपके इसमें देख ले। तो मैं ये कहूंगा कि इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के अंदर भी अगर आप अच्छे से अपनी chemical bonding, coordination chemistry, metallurgy और आजकल सॉल्ट एनालिसिस पे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, सॉल्ट एनालिसिस को अगर आप क्या करें आपके इसमें ढंग से अगर देख के जाएं, और उसके अलावा अगर हम बात करें ब्लॉक CHEMISTRY, एस ब्लॉक के सबसे ज्यादा क्या पूछेगा इसमें क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आजकल, एस ब्लॉक, पी ब्लॉक, वहां जो हमारे पास में जो टेबल्स दे रखी है, उनकी जो मॉलिक्यूल्स जो दे रखे हैं, उनकी जो स्ट्रक्चर दे रखी है, अगर आप उसको अच्छे से रिवाइज करके जाएं तो इनऑर्गेनिक CHEMISTRY में भी आप क्या कर सकते हैं, पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हैं। तो मैं यही कहूंगा एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ें, नोट्स अच्छे से पढ़ें और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एक बार क्या करें, अच्छे से देख लें। तो अब बात करते हैं फिजिकल CHEMISTRY की। तो फिजिकल CHEMISTRY भी एक आसान सब्जेक्ट है, बट ये न्यूमेरिकल बेस जो होता है वो ज्यादा होता है। और मेनली जब हम लोग JEE मेंस देखते हैं तो JEE मेंस के अंदर जो सेकंड पार्ट होता है उसके अंदर इसके न्यूमेरिकल्स मैक्सिमम टाइम क्या होता है आपके इसमें पूछे जाते हैं, और 10 में से आपको 5 क्या करने होते हैं वहां पे क्वेश्चन करने होते हैं। तो आप लोग इसे क्या कर सकते हैं, आराम से क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। अगर यहां भी अगर हम लोग देखें तो हमारे पास में फिजिकल CHEMISTRY के अंदर अगर हम बात करें तो ये टॉपिक है, उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो मोल कंसेप्ट के ऊपर हमारे पास में पूछे गए। मोल कॉन्सेप्ट पे अगर हम लोग बात करें तो ये जो हमारे पास में जनवरी अटेम्प्ट हुआ है उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहां पूछे गए आपके इसमें 18 क्वेश्चन पूछे गए। और ये क्वेश्चन जो थे सिंपल मोल, कंसंट्रेशन टर्म्स, इन पे तो थे ही, ओसी के अंदर भी हमारे पास में स्ट्रक्चर्स को मिक्स कर करके आपके इसमें क्या पूछे गए, इसमें क्वेश्चन पूछे गए, जो कि बिल्कुल आसान क्वेश्चन होते हैं, न्यूमेरिकल बेस होते हैं, जिन्हें आप आराम से क्या कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो थर्मोकेमिस्ट्री के अंदर अगर हम बात करें तो यहां पे थर्मोकेमिस्ट्री एंड थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोडायनेमिक्स के अंदर हमारे पास में यहां पर एटलीस्ट हर पेपर के अंदर क्या पूछा गया आपके इसमें एक क्वेश्चन पूछा गया। ये भी बिल्कुल सीधे सीधे सिंपल से डेल्टा जी का आपके इसमें वैल्यू पूछ लिया, delta G, delta H, delta S, इनकी आपके इसमें वैल्यूज दे रखी थी, डेल्टा एच की दे दी, डेल्टा एस की वैल्यू दे दी और डेल्टा जी आपके इसमें पूछ लिया, और वो स्पॉन्टेनियस रिएक्शन है या नॉन स्पॉन्टेनियस है, बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड जो है वो क्वेश्चन आपके इसमें पूछे गए। उसके बाद में अगर हम बात करें तो केमिकल काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स भी बिल्कुल आसान टॉपिक होता है और यहां भी न्यूमेरिकल बेस हमारे पास में क्वेश्चन पूछे गए। तो अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो है वो मोल कंसेप्ट के पूछे गए। और उसके बाद में बात करें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के भी क्वेश्चन जो है वो ऑलमोस्ट हर पेपर के अंदर आपके इसमें पूछे गए, 14 क्वेश्चन पूछे गए। काइनेटिक्स के क्वेश्चन हमारे पास में पूछे गए।
सॉलिड स्टेट के क्वेश्चन पूछे गए। और अगर हम बात करें तो हमारे पास में लिक्विड सॉल्यूशन, थर्मोडायनेमिक्स, इनके क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए। अब इंपॉर्टेंट चीज है, यहाँ भी एक टॉपिक ऐसा है जिसका नाम है सरफेस CHEMISTRY। ये टॉपिक भी बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड टॉपिक है। इसके लिए आपको क्या करनी चाहिए, एनसीईआरटी में जितना भी सरफेस आपके इसमें CHEMISTRY है उसको आपको क्या कर लेना चाहिए, अच्छे से पढ़ के और क्या कर लेना चाहिए, रिवाइज कर लेना चाहिए। यहाँ जो क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन इंफॉर्मेटिव बेस होते हैं। उस इंफॉर्मेशन को अगर आपको याद होगी तो आप उसमें क्या करेंगे, सीधा टिक करके पूरे में से पूरे मार्क्स क्या कर लेंगे, आपके इसमें गेन कर लेंगे। तो ये हमारे पास में फिजिकल CHEMISTRY के अंदर जो क्वेश्चन पूछे गए उनका एनालिसिस हुआ। अगर हम बात करें यहां पर इलेवंथ क्लास से कितने और ट्वेल्थ क्लास से कितने क्वेश्चन पूछे गए, तो मैं कहूंगा इलेवंथ क्लास से 61 क्वेश्चन हमारे पास में आए और ट्वेल्थ क्लास से जो है हमारे पास में 55 क्वेश्चन आए। ये सारा मैं एनालिसिस जो आपको बता रहा हूं वो आपका इसमें JEE Mains जनवरी अटेम्प्ट का बता रहा हूं, ठीक है। तो इनके अंदर अगर बात की जाए तो इजी, मीडियम, टफ, तो हमारे पास में मैक्सिमम क्वेश्चन इजी थे, न्यूमेरिकल बेस्ड थे 75 इजी क्वेश्चन, 32 हमारे पास में मीडियम थे और 11 क्या थे आपके पास में टफ क्वेश्चन थे। Mainly physical chemistry numerical base होती है, तो न्यूमेरिकल के जो क्वेश्चंस होते हैं तो उनकी प्रैक्टिस के लिए आपको क्या कर लेना चाहिए, सबसे पहले JEE Mains और JEE Adv के पुराने जो क्वेश्चंस होते हैं उनको आपको क्या कर लेना चाहिए, कंप्लीट कर लेना चाहिए, अपने नोट्स पढ़ने चाहिए और एनसीईआरटी के पीछे जो क्वेश्चन दे रखे हैं उनको भी आपको क्या कर लेना चाहिए, कंप्लीट कर लेना चाहिए। लेकिन हमारे पास में फिजिकल CHEMISTRY एक आसान टॉपिक है जिसके अंदर पूरे में से पूरे मार्क्स आप क्या कर सकते हैं, इजीली ला सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। और अगर आपको कोई क्वेश्चन टफ लगे तो उसके अंदर आप क्या कर सकते हो, जो सेकंड पार्ट होता है उसमें 10 क्वेश्चन के चॉइस होती है, उसमें से आपको 5 अटेम्प्ट करने होते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, अगर कोई टफ लगे तो उसमें आप ओसी और आईओसी का क्वेश्चन भी क्या कर सकते हो, कंप्लीट कर सकते हो। अब बात करते हैं कि ये तो हुए क्वेश्चन हमारे पास में ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक और क्या होगा इसमें फिजिकल CHEMISTRY के क्वेश्चन कौन कौन से पोर्शन से आए और हमें क्या स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज, जनरली हमारे पास में मैथ्स का क्वेश्चन, मैथ्स का पेपर होता है वो क्या होता है, टफ आता है, लेकिन यहां देखने को मिला है कि CHEMISTRY का पेपर भी इस बार अच्छे खासे लेवल का आया और उसके अंदर हमारे पास में बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछे गए। तो मेरा ये कहना है कि आप लोग अच्छे से क्या करें, आपके पास में एनसीईआरटी, एनसीईआरटी बेस्ड मैक्सिमम आपसे क्वेश्चन पूछे गए, लाइन टू लाइन एनसीईआरटी की उठा के और क्या कर ली गई आपके पास में असर्जन रीजंस बना दिए गए। तो एनसीईआरटी को थॉरोली आपको क्या करना चाहिए, अच्छे से क्या कर लेना चाहिए, पढ़ लेना चाहिए। JEE Mains, JEE Adv के क्वेश्चन को क्या कर लेना चाहिए, रिवाइज कर लेना चाहिए और उसके बाद में अपने नोट्स को अच्छे से देख लेना चाहिए और उसके बाद में आप अपने पेपर को क्या कर सकते हैं, फोड़ सकते हैं। तो मेरी तरफ से इतना ही। Best of luck for April attempt.